Hello students, welcome to Free Academy IAS. Next topic है हमारा judicial review. Review यानी किसी भी केस को, किसी भी जजमेंट को दोबारा से री व्यू, दोबारा से उसकी परख करना। ओके, उसी को ही रिव्यू बोलते हैं। और जुडिशियल केस में जुडिशरी से कोई रिलेटेड हो तो अब देखिए, ये सबसे पहले, अ, जो judicial review है लिया कहाँ से हमने? यूएसए से। और, अ, बहुत फेमस केस था मरबरी व-, वी मेडिसन 1803। ओके, और जो, अ, किसने दिया था ये, अ, प्रोपाउंड किसने किया था जुडिशियल जो रिव्यू है, ये जॉन मार्शल जो थे, अ, चीफ जस्टिस जो थे अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के, 1803 में उन्होंने judicial review ईजाद किया है। किसने? जॉन मार्शल ने। अब देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन ने इंडिया के जो judicial review की पावर्स हैं, ठीक है, वो दोनों को दी हैं, सुप्रीम कोर्ट को भी और हाई कोर्ट को भी। और सुप्रीम कोर्ट ने जो judicial review है उसको बेसिक फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा है कि ये बेसिक फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। अगर ये बेसिक फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो गया judicial review, तो ये अमेंडमेंट से भी इसकी जो पावर है वो कर्टेल या कम नहीं होंगी। जुडिशियली रिव्यू करना किसी भी केस को, किसी भी जजमेंट को, वही judicial review कहलाता है। ओके, अगर आप, अ, लेजिस्लेटिव इनेक्टमेंट्स करते हो, हम्म, अ, एक्चुअली क्या है कि जो, हम्म, जैसे पार्लियामेंट ने कोई, अ, कोई, अ, एक्ट लेके आई, ओके, या फिर कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर हुआ, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर हुआ, अगर वो किसी राइट को वॉलेट करते हैं, ओके, कॉन्स्टिट्यूशन को वॉलेट करते हैं, तो और अगर वो इलीगल पाए गए, इलीगल पाए गए, तो उनको, अम, आप क्या कर सकते हैं, इनवैलिड ठहराए जा सकते हैं वो। ओके, किसके द्वारा? जुडिशरी के द्वारा। और यही, और इसी जो जुडिशरी के का रिव्यू होता है उसको judicial review बोलते हैं। जो जस्टिस थे हमारे सैयद शाह मोहम्मद कादरी, उन्होंने तीन कैटेगरी में judicial review को, आ, क्लासीफाई किया है। Judicial Review किसका? अमेंडमेंट्स का, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स का। Judicial Review किसका? पार्लियामेंट के लेजिस्लेशन का, या फिर स्टेट लेजिस्लेचर्स का, या फिर सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशंस का। Judicial Review किसका? एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन, जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स होते हैं, एग्जीक्यूटिव एक्शन जो होते हैं यूनियन के या स्टेट के। सारे केसेस में आपकी Judicial Review की पावर यूज़ की है। गोलकनाथ केस उन्नीस सौ सड़सठ का हो गया, बैंक नेशनलाइजेशन का जो केस था सेवेंटी का, privy purse abolition case 1971, Kesavananda Bharati case 1973 या मिनेर्वा मिल्स केस 1980 और बहुत सारे। अब जैसे पंद्रह में जो उन नाइन्टी नाइन्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था 2014 का, Judicial Review के तहत ही सुप्रीम कोर्ट ने इसको नल एंड वॉइड करार दिया था, नल एंड वॉइड। तो इसको स्ट्रक डाउन किया था, इसको वॉलेट करार के इसको ख़त्म किया था। किसके तहत? Judicial Review के ही तहत। इम्पोर्टेंस है Judicial Review की, वो बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही बड़ी है आप कह सकते हो इंडिया में, क्योंकि देखो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सुप्रीम है, उसके सुपरमेसी को जो बरकरार रखने के लिए Judicial Review ज़रूरी है। और जो फेडरल इक्विलिब्रियम है, जो फेडरल जैसे सेंटर और स्टेट के बीच रिश्ते कायम करना, सेंटर अपनी हद ना ला के स्टेट के राइट्स ना छीने या स्टेट अपनी जो जुरिस्डिक्शन है उसको ला के नहीं, तो इसमें भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट दखल दे के अपनी जुडिशियल पावर का रिव्यू के यूज़ करके इसको एक इक्विलिब्रियम, एक बैलेंस बनकरार बरकरार रख सकता है फेडरल उसमें, फेडरल हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है। और फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए Judicial Review तो है ही ज़रूरी। Judicial Review के तहत ही I mean supreme court कह सकता है कि भाई बेसिक फीचर जो फंडामेंटल राइट्स का है वॉलेट नहीं कर सकते, वो किसी का वॉलेट हो रहा है। देखो अगर Judicial Review ना हो, सुप्रीम कोर्ट एक्चुअली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एफ आर्स को बेसिक स्ट्रक्चर मानता है, एफ आर्स बहुत ही ज़रूरी हैं, ओके। अगर एफ आर्स हैं उनका वायलेशन हो रहा है और कोर्ट्स के पास कोई आ, उनको देखने की उनका वायलेशन हो रहा है, Judicial Review है नहीं, तो उनका कोई मतलब नहीं बनता, इसीलिए Judicial Review बहुत ज़रूरी है। अब देखो Judicial Review किसके लिए ज़रूरी है? देखो बैलेंस मैंने आपको फेडरलिज्म का बताया था अभी, बैलेंस बरकरार रखने के लिए सेंटर स्टेट में या स्टेट स्टेट में। उसके बाद फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, फंडामेंटल फ्रीडम्स को जो गारंटेड है सिटीजन्स को, और उनकी अवेलेबिलिटी फंडामेंटल फ्रीडम्स की, और इक्वलिटी के लिए, लिबर्टी और fundamental freedoms and to help एक हेल्दी नेशनलिज्म को प्रमोट करने के लिए, क्रिएट करने के लिए, और एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशन की इंटरप्रिटेशन तक आ, को एक्सप्लेन करने के लिए आ, किस तरीके से आ, हमें डील करना है उस तक में judicial review की ज़रूरत होती है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल जो प्रोविजंस है judicial review के, जैसे आर्टिकल थर्टीन में दे रखा है, जो भी लॉज हैं वो जो इनकन्सिस्टेंट हैं, फंडामेंटल राइट, अगर फंडामेंटल राइट को वायलेट करते हैं, उनके तहत काम नहीं करते हैं, तो उन लॉज को नल एंड वॉइड करा दिया जाएगा, ये आर्टिकल तेरह कहता है। बत्तीस तुम्हारा फंडामेंटल राइट्स और uh, को actually article thirty two remedies देता है supreme court, okay, writs issue करके। ये भी एक judicial review का पार्ट है, रिट्स इशू करना। थर्टी हो गया। ये एक्चुअली जितने भी सारे जो नीचे प्रोविजंस दिए हैं ये पावर देता है judicial review की किसको, एससी और एससी को, एससी और एचसी को पावर ऑफ judicial review को पावर देता है। और इनके सारे केसेस में कि आप अपनी पावर यूज़ कीजिए judicial review की और मेक श्योर करिए कि सब ये Follow हो रहे हैं चीज़ें। Judicial review का स्कोप क्या है? देखो, तीन ग्राउंड पे कोई भी जो किसी भी लेजिस्लेटिव या किसी भी एक्ट वगैरह की, ओके, या फिर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर की तीन ग्राउंड पे कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी आपकी चैलेंज हो सकती है। किसमें? सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में। जैसे अगर वो फंडामेंटल राइट्स को इन्फ्रिंज करे, फंडामेंटल एफ आर्स को वायलेट करे, और या फिर किसी ने, किसी अथॉरिटी ने आ, आ, किसी लॉ को बना दिया या किसी भी अथॉरिटी ने कोई ऑर्डर दे दिया, अपनी औकात से बाहर चीज़ें जाएं, तो उसको ये देख करता है। और उसके साथ साथ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को Follow नहीं होता है तो यहाँ पे आ, आपका हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास पावर होती है और ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में ये चैलेंज हो सकता है। अब देखिए एक क्वेश्चन बनता है, जो judicial review है हमारा, इसका जो सारा सिस्टम है वो यूएसए से लिया है, ध्यान से सुनिएगा। लेकिन जो judicial review का स्कोप है इंडिया में, इंडिया में वो छोटा है या नैरो है, किसके? यूएसए के बराबर, यूएसए के अगेंस्ट। यूएसए में judicial review का जो स्कोप है वो बड़ा है, ओके, क्योंकि देखो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन हो गया आपका, उसमें बहुत एक्सप्लिसिटली, बहुत बहुत ब्रॉड वे में मेंशन है judicial review का कंसेप्ट, ओके। क्योंकि इसका रीज़न क्या है, क्योंकि अमेरिकन जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो due process of law follow करता है, आ, लेकिन हम क्या Follow करते हैं, प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है।
और इनके बीच, दोनों के बीच डिफरेंस क्या है? ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ और प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ। जो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ होता है वो वाइड स्कोप देता है सुप्रीम कोर्ट को कि भाई उसके सिटीजन्स को किस तरीके से राइट्स देने हैं। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ ये बहुत बड़ी ऐसी टर्म हो गई कि इसके बहुत सारे मतलब निकल सकते हैं। लेकिन जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, जो पहले से ही रूल्स बने हुए हैं, जो पहले से ही प्रोसीजर बना हुआ है, सिर्फ उन्हीं को मद्देनज़र मद्देनज़र रखते हुए Judicial Review के तहत अपने जजमेंट देता है। क्या इंडिया का सुप्रीम कोर्ट। तो इंडिया के सुप्रीम कोर्ट की जो Judicial Review का स्कोप है वो छोटा है रेदर देन किसके अगेंस्ट, यूएसए के अगेंस्ट। और एक इम्पोर्टेंट लाइन यहाँ ये भी है, जो हमारा जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट है इंडिया का, वो सोवरेन नहीं है। ब्रिटिशर्स का जो पार्लियामेंट है, ब्रिटिश का जो पार्लियामेंट है वो सोवरेन है, ओके, सोवरेन है, लेकिन हमारा सोवरेन नहीं है, क्योंकि हमारे जो हमारा जो पार्लियामेंट है ना, वो उसमें क्या आता है, वो Judicial Review के एक तो अंदर आता है, और रिटर्न जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो रिटर्न है, और हम फेडरलिज्म Follow करते हैं, डिवीज़न ऑफ पावर्स है यहाँ पे, ओके। तो पार्लियामेंट ऐसा नहीं है कि सॉवरेन है, लिमिटेशंस हैं पार्लियामेंट पे हमारे, क्या है लिमिटेशंस, और उस Judicial Review एक लिमिटेशन उनमें से है, ध्यान रखिएगा। देखिए अब आ गया आपका आर्टिकल थर्टी वन बी, ये क्या है? देखिए पाल जो इंडिया जो पार्लियामेंट है एक्ट्स लेके आता है, एक्ट्स और लिमिटेशन, एक्ट्स और you can say regulation, sorry acts हो गए, रेगुलेशंस हो गई, हम्म, तो कुछ एक्ट्स कुछ रेगुलेशंस को Judicial Review के जो स्कोप है उससे सेव करने के लिए, उससे बचाने के लिए नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया गया। ये नाइन्थ शेड्यूल बनाया गया था फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951 से, ओके। और अगर इसमें वो लॉ या एक्ट डाल दिया तो इस पे कोई Judicial Review के तहत कोई कार्रवाई नहीं होती थी। ये तुम्हारा पहला कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1951 ने मतलब डिक्लेयर किया। हम्म ओरिजिनली जो 1951 में नाइन शेड्यूल में कितने थे? तेरह एक्ट थे, लेकिन अब बहुत सारे हो गए हैं। लेकिन अब ध्यान रखिएगा, Judicial Review बहुत ही ज़रूरी है। Judicial Review नहीं होगा तो कैसे आपकी जुडिशरी डिसाइड करेगी कि कोई लॉ सही है गलत है। इसलिए आई I R Coelho case है जो 2007 का, उसने कहा कि भाई कैसे आप सुप्रीम कोर्ट की पावर छीन सकते हो नाइन शेड्यूल को लाके, हम्म, आप नाइन शेड्यूल ले आए और आपने उसमें वो एक्ट डाल दिए और सुप्रीम कोर्ट देखे बिना कोई गलत है या सही है। 2007 वाले जजमेंट में ये कहा गया कि भाई ऐसा नहीं कि अगर नाइन शेड्यूल में कोई लॉ डाल दिया गया तो उसकी, उसका रिव्यू नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है, Judicial Review नहीं हो सकता। 24 अप्रैल 1973 के बाद जो भी लॉ बने हुए हैं और जो नाइन शेड्यूल में डाल दिए गए हैं उनके ऊपर Judicial Review की जो स्कोप है वो लगेगा। Judicial Review देख सकता है कि भाई वो केस वॉइड, वो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करते हैं या कोई और दिक्कत पैदा कर रहे हैं। केशवानंद भारती केस जजमेंट इसी तारीख को, इसी उसको उन्नीस सौ तिहत्तर में ही आया था। ओके, और वैसे भी फंडामेंटल राइट्स हैं जो गारंटेड हैं कितने अंडर के कौन से, चौदह के, पंद्रह, उन्नीस और इक्कीस के, और ये बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन का। तो this was judicial review, बहुत ही ज़रूरी है इसको पढ़ना और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के लिए भी बहुत ज़रूरी है। आप Judicial Review नहीं होगा तो जुडिशियल के पास पावर ही क्या होगी, कैसे वो कह सकता है कि भाई हमें, हम कैसे देखें। अगर Judicial Review की जो का स्कोप नहीं होगा तो आप कोई सा भी एक्ट ले आओ, कुछ भी ले आओ, आप उस पर कोई राय ही नहीं दे सकते as a Supreme Court, High Court. तो चलिए, that was enough और I will see you next video. Take care.